क्वेश्चन नंबर एट में इंटीग्रेट करना है इसे I equal to zero से पाई बाई फोर और log one plus tan x d x. पहले इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जीरो से pi by four log one plus tan x के जगह पर रिप्लेस करेंगे pi by four plus zero minus x, तो tan pi by four minus x हो गया और ये डी एक्स। इसकी जो वैल्यू आएगा वो भी आई ही रहेगा। इसको हमने फर्स्ट इंटीग्रेशन बोलते हैं। तो जो इंटीग्रेशन का इसे सिंप्लीफाई करने के बाद आएगा log one plus tan a minus b की formula tan pi by four minus tan x by one plus tan pi by four into tan x d x. तो जीरो से pi by four log one plus one minus tan x, tan forty five degree की वैल्यू वन हो गया तो वन प्लस टैन एक्स और डी एक्स। जीरो से pi by four log LCM लेंगे तो one plus tan x LCM हो जाएगा, फिर सिंप्लीफाई करेंगे तो one plus tan x plus one minus tan x d x, तो ये कैंसिल हो गया तो टू हो जाएगा। तो इसे आई, इसको हम लोग फिर से लिख लेते हैं I is equal to zero से pi by four log two by one plus tan x d x. इसको हम लोग इंटीग्रेशन सेकेंड बोल देते हैं। तो जो सेकेंड इंटीग्रेशन और फर्स्ट इंटीग्रेशन को ऐड कर देंगे तो two I is equal to zero से pi by four, upper limit और लोअर लिमिट दोनों इंटीग्रेशन का सेम रिजल्ट आया है तो हम जीरो से पाई बाई फोर डायरेक्ट लिख देंगे और log one plus tan x दोनों को एक ही इंटीग्रेशन में लिख लेते हैं। तो log two by one plus tan x और डी एक्स हो गया, इंटीग्रेट कर दिया। तो जीरो से पाई बाई फोर लॉग, इसका लॉग का प्रॉपर्टी होता है मल्टीप्लाई हो जाएगा तो लॉग टू खाली हो जाएगा, लॉग टू ये कैंसिल हो जाएगा ना मल्टीप्लाई होने के बाद, ये वन प्लस टेन एक्स, चलो लिख लेते हैं two a two by one plus tan x into one plus tan x, ऐसा है तो अभी one plus tan x cancel हो जाएगा तो आएगा जीरो से pi by four log two d x. अब two I is equal to, two I is equal to result निकला हमें जीरो से pi by four जीरो से pi by four log two d x. तो यहाँ पर लॉग टू तो कांस्टेंट है ना, तो लॉग टू तो बाहर हो जाएगा और हमें वन बचेगा, तो वन का इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा जीरो से पाई बाई फोर। तो ये two I is equal to log two into pi by four two x, तो टू आई, तो आई इज इक्वल टू कितना टू से डिवाइड हो जाएगा तो pi by eight into log two हो जाएगा। ये आंसर हो गया।